Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं roasted poha Chivda namkeen. बिना तेल बिना घी के फ्राई किए हुए ये नमकीन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी तैयार होती है और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। चाय के साथ कुछ नमकीन खाने का तो मन होता ही है, तो आप इस हेल्दी नमकीन को एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए फिर जल्दी से इस बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नमकीन को बनाना शुरू करते हैं। नमकीन बनाने के लिए यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी पतला पोहा लिया है। इसे थिन पोहा या फिर पेपर पोहा भी कहा जाता है। दोस्तों, जो नाश्ते में आप पोहा बनाते हैं उससे ये काफ़ी ज़्यादा पतला और लाइट होता है और इससे जब हम नमकीन बनाते हैं तो नमकीन बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी तैयार होती है। आपको इसको तेल में तलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी क्रिस्पी नमकीन तैयार होगी। तो चलिए अब नमकीन बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने एक हैवी बॉटम कढ़ाई ली है और इसके अंदर हम पोहा डाल देंगे। अब हम पोहे को ड्राई रोस्ट करेंगे। गैस का फ्लेम लो रखिए। लो फ्लेम पे हमें यहाँ पर पोहे को अच्छे से भूनना है। दोस्तों, अगर आप गैस का फ्लेम तेज़ करेंगे तो पोहे का कलर चेंज हो जाएगा, तो इसलिए गैस का फ्लेम लो रखिए ताकि नमकीन एकदम क्रिस्पी तैयार हो। जब हम लो फ्लेम पे पोहे को इस तरह से रोस्ट करते हैं तो पोहा बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाता है और जैसे जैसे ये पोहा रोस्ट होता है ये श्रिंक होना शुरू हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हम इसे लगातार चलाते हुए ही इसी तरह से भून लेंगे। बिना तेल में तले हुए हम इस नमकीन को बना रहे हैं तो ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है, बच्चों से लेके बड़ों तक सबको पसंद आएगी। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पोहा जो है वो रोस्ट हो चुका है। तो आप इस तरह से हाथों से थोड़ा सा इसे इस तरह से प्रेस करके दबाकर चेक कर सकते हैं कि क्रिस्पी हुआ है या नहीं। तो ये बिल्कुल क्रिस्पी हो चुका है। बस हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। देखिए ये हाथों से किस तरह से बहुत ही आसानी से टूट रहा है, तो इसका मतलब ये अच्छे से क्रिस्पी हो गया है। तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे किसी बर्तन में निकाल लेंगे, क्योंकि अगर इसी तरह से कढ़ाई में पोहा पड़ा रहा तो पोहा जल सकता है और इसका कलर भी चेंज हो सकता है। अब पोहा का हम किसी बड़े से बर्तन में इस तरह से निकाल कर साइड में रख देंगे। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे और गैस के फ्लेम को लो कर लेंगे। लो फ्लेम पे हमें तेल को थोड़ा सा गर्म होने देना है, उसके बाद हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तेल हल्का गर्म हो गया है तो अब हम इसमें हाफ कप मूंगफली डाल देंगे और मूंगफली को लगातार चलाते हुए भून लेंगे। बहुत ज़्यादा कलर वगैरह चेंज नहीं करना है। मूंगफली थोड़ी सी क्रिस्पी हो जाए बस हम इसे इतना भून लेंगे। दोस्तों, इस नमकीन को बनाने के लिए आप अपनी पसंद की चीज़ें इसमें डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ही सेकंड के अंदर मूंगफली जो है रोस्ट हो जाती है। हमने बहुत ही कम ऑयल के अंदर इसे रोस्ट कर लिया है।
मूंगफली एकदम क्रिस्पी हो गई है तो अब यहाँ पर मैंने तीन चार हरी मिर्च को इस तरह से कट कर लिया था, वो इसके अंदर डाल देंगे और इसे भी हम भून लेंगे। दोस्तों, अगर आप नमकीन बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च को अवॉइड कर सकते हैं, आप मत डालिएगा नमकीन में। अगर आपको तीखा कम पसंद है तो हरी मिर्च को आप अवॉइड कर सकते हैं। और अब हम हरी मिर्च को भी इस तरह से थोड़ा सा भून लेंगे। दोस्तों, ये नमकीन बहुत ही ज़्यादा चटपटी और क्रिस्पी तैयार होती है। तो यहाँ पर हमने हरी मिर्च को हल्का सा भून लिया है। तो अब यहाँ पर थोड़े से कड़ी पत्ता डाल देंगे। इससे नमकीन का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और बहुत अच्छी खुशबू नमकीन में से आती है। तो डालकर इन्हें भी हम क्रिस्पी होने तक भून लेंगे। दोस्तों, गैस का फ्लेम लो रखिए और जब भी आप नमकीन बनाएं तो उसके लिए हैवी बॉटम पैन ही आप लें या कढ़ाई, कोई भी भारी तले वाली कढ़ाई आप ले लीजिए, उसके अंदर नमकीन बहुत अच्छी तैयार होती है। क्योंकि हम बहुत कम तेल के अंदर इस नमकीन को बना रहे हैं। तो देखिए, कड़ी पत्ता भी क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अब हम इसमें एक कप फूल मखाना डाल देंगे और इसे भी हम क्रिस्पी होने तक भून लेंगे। दोस्तों, इस नमकीन को बनाने के लिए मैंने जो भी चीज़ें इसमें डाली हैं सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। तो हम इसे लो फ्लेम पे ही भूनेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल भी तेज़ मत कीजिएगा, क्योंकि हम बहुत कम ऑयल के अंदर इन सारी चीज़ों को इस तरह से भून रहे हैं, रोस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप कुछ सेकंड में ही देखेंगे कि फूल मखाना भी अच्छे से क्रिस्पी हो गया है। अब हम इसमें वन फोर्थ कप काजू डाल देंगे और इन्हें भी हम लो फ्लेम पे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। दोस्तों, इस नमकीन को बनाने के लिए इसमें हम जो भी चीज़ें डाल रहे हैं आप उनकी क्वांटिटी को अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं, यानी कि जो चीज़ आपको ज़्यादा पसंद है आप उन्हें ज़्यादा डाल लीजिए और जो कम पसंद है उसे कम डालिए। अब यहाँ पर वन फोर्थ कप ही यहाँ पर मैंने बादाम लिए हैं और इन्हें इस तरह से दो टुकड़ों में कट कर लिया था, वो डाल देंगे। इन्हें भी लो फ्लेम पे हल्का सा क्रिस्पी होने तक भून लेंगे। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट्स को छोटा छोटा कट करके भी नमकीन में डाल सकते हैं। तो देखिए, हमने बादाम को भी अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब हम इसमें हाफ कप भुना हुआ चना डाल देंगे। दोस्तों, ये बहुत ईजीली आपको मार्केट से मिल जाता है। इसे भी हम थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक भून लेंगे। रोस्टेड चना दाल भी आपको बहुत आसानी से मिल जाती है, आप चाहें तो वो भी इसके अंदर डाल सकते हैं। जब हम लो फ्लेम पे इन्हें इस तरह से भूनते हैं तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाती है और नमकीन लंबे समय तक चलती है। लंबे समय तक आप उसे स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर बिल्कुल भी फिर मॉइस्चर नहीं रहता है जब हम इसे इस तरह से लो फ्लेम पे भूनते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा सूखा नारियल, उसे मैंने कट कर लिया था, वो इसके अंदर डाल देंगे। दोस्तों, इस नमकीन को बनाने के लिए चीज़ें आप अपने पसंद के अनुसार डालिएगा, जो भी आपको पसंद हो। तो यहाँ पर इसे भी डालने के बाद हल्का सा इसे भी भून लेंगे। तो चलिए, नारियल भी हल्का सा सिक गया है। तो अब हम इसमें वन फोर्थ कप किशमिश डाल देंगे और इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे। दोस्तों, किशमिश को भूनने में बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी किशमिश जो है वो फूल जाती है। तो अब हम इसे थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखिए। सारी चीज़ें अच्छे से रोस्ट हो गई हैं। तो चलिए अब हम इसको चटपटा बनाने के लिए इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर डाल देंगे half teaspoon red chilli powder, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इसके बाद हम इसमें हाफ टी स्पून सफ़ेद नमक डाल देंगे। और अब हम इसमें वन फोर्थ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। वन फोर्थ टी स्पून ही यहाँ पर मैंने काला नमक ऐड किया है। और अब यहाँ पर वन फोर्थ टी स्पून ही देगी मिर्च ऐड की है। इससे नमकीन का कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। अच्छे से पहले इसे मिक्स कर लेते हैं। अभी हम इसमें और मसाले भी ऐड करेंगे। तो पहले आप इसे चला लीजिए ताकि सारी चीज़ें कहीं जल ना जाएं, क्योंकि गैस का फ्लेम बिल्कुल लो है और ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो गई हैं। हमने इन्हें रोस्ट किया है। नमकीन को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैं इसमें यहाँ पर वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप इसकी जगह पे आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और यहाँ पर हम गैस के फ्लेम को बिल्कुल बंद कर देंगे। यहाँ पर मसाला जो है बिल्कुल तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम इसे पोहा के अंदर मिक्स कर देंगे। पोहा को तो हमने पहले ही रोस्ट करके रखा है। तो चलिए अब हम इसे उसमें डाल देते हैं। जो नमकीन के लिए हमने ये मसाला तैयार किया है उसे हम पोहा के ऊपर इस तरह से डाल देंगे और आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी नमकीन तैयार होती है और बहुत सस्ती भी आपको पड़ेगी। इस तरह से जब आप नमकीन बनाएंगे, हमने इसमें ढेर सारे ड्राई फ्रूट्स ऐड किए हैं तो बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। और अभी आप देखिए कि पोहा में अभी तक कलर नहीं आया है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक चम्मच यहाँ पर मैं इसमें तेल डाल दूँगी। इससे क्या होगा कि मसाले का जो कलर है, हल्दी का कलर है, इसके ऊपर पोहे के ऊपर अच्छे से आ जाएगा। अब हम इसे हाथों से मिक्स करेंगे। जब आप इसे हाथों से इस तरह से मिक्स करते हैं तो पोहा के ऊपर अच्छे से हल्दी का कलर आ जाएगा। और अगर आपको लगे कि हल्दी का कलर जो है पोहे के ऊपर अच्छे से नहीं आया है तो आप थोड़ी सी हल्दी डालकर मिक्स कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे मिक्स कर लिया है और यहाँ पर आप पोहे का कलर भी देख सकते हैं कितना अच्छा हो गया है। बहुत ही अच्छी नमकीन, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तैयार हुए हैं। दोस्तों, मैं इस नमकीन को Khata meetha poha Chivda namkeen बना रही हूँ, तो मैं इसमें यहाँ पर दो बड़े चम्मच पाउडर शुगर ऐड कर रही हूँ। इससे नमकीन और ज़्यादा टेस्टी लगती है। लेकिन अगर आप इसमें मीठा नहीं डालना चाहते हैं तो आप इस मीठे को स्किप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसमें थोड़ा सा भी इस तरह से पाउडर शुगर ऐड करते हैं तो सारे मसालों का टेस्ट जो है वो बैलेंस हो जाता है। बहुत ज़्यादा टेस्टी खट्टा मीठा सा poha Chivda namkeen तैयार हो जाएगा। तो अच्छे से इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, इस नमकीन को आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर के अंदर भर कर रख लीजिए और दो तीन महीने तक आप आराम से खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। लेकिन मैं आपसे कहूँगी कि ये नमकीन बचेगी ही नहीं, आपके घर में सब चट कर जाएंगे दो दिन में ही। मुझे उम्मीद है आपको आज की ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। दोस्तों, फेस्टिवल्स आने वाले हैं तो मीठे के साथ आप कुछ नमकीन ज़रूर बनाइए। नमकीन की और आसान रेसिपीज़ मैंने अपने चैनल पे अपलोड की हैं, आप चाहें तो उन्हें भी देख सकते हैं, उन्हें भी बना सकते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं एक नई आसान रेसिपी के साथ। Thanks for watching.